इस दो मोड़् फाइंड करते काई मैंने आपको पूला कि मोड़् का मतलब है जो चीज़ मैक्सिमम नमबर आप ताइम्स हो रही है मतलब वह वाली मोड जाएगी जिसकी फ्रिक्वेंसी मैक्सिमम मैं मैं यहाइस है तो जैसे एक्जाम्पल फोर में हमें दे रखा है हुआ है प्रशें में कितने कितने मीकेट्स दिये है तू विकेट्स एक्विकेट्स फ़ुखिट्स विकेट्स एक पाइव जीरो नंहीं मैंख सोस्ती अब सर्में समझ में आ रहा है कि सबसे जादा बार जो यहां पर व मैं आपको यह मोड मीन distinction मिंड में क्या यहां पे हम सीधा देख रहे हैं जो चीज सबसे ज़्यादा बार हो रही है वह हमारा मोड है तो जो मीन की हम बात करें तुम मीन का मतलब है टोटी करो और नंबर आफ अप्टरवेशन से डिवाइट करो तो हमें मीन मिल जाएगा अब यहां से अगर हम देखें तो हमारा करो कितना आ रहा है तो टोटी एट सुट्री टोटल यहां यानि कि पर मैच उसने 2.8 विकेट लिए इसका मीन है और जबार उने की बात करेंगे तो मैं आपको की सम्झा हूंगा की मीडियम कैसे अलग होता है तो मियन में आपको आपको मतलब कि तूर्टम इनका मतलब तो अबर सेंब्स illusion अब सर यह हमारी इंडिविज्वल सिरीज थी इसी को हम डिस्क्रीट बना सकते हैं जिसको आपने जो है टैली मार्किंग से समझा है लगाते थे अगर आपको याद आ रहा हो तो एसा टैली मार्किंग करते थे तरीके से एसे हम काटते थे याद आया अब इसी को हम डिस्क्रीट बना सकते हैं डिस्क्रीट कैसे बना सकते सब देखो यहां पर हम दिख लेते हैं नमबर अफिकेट्स नमबर अपिकेट्स यहां क्यों रख रहा हूं तो कि यह मेरा एकजा है यह मेरा एकजा है एकजा है तो निकालेंगे विकेट्स का ही तो मोड निकालेंगे मैचस का थोड़ी नमबोड निकलेगा जो डेटा दिया है वो डेटा की सीच के बारे में है वो डेटा नमबर अफिकेट्स तेकन वाया बॉलर उसके बारे में तो विकेट्स का मीन निकलेगा विकेट्स का मोड निकलेगा और विकेट्स का ही मीडियन निकलेगा फ्रिक्वेंसी का कभी भी मीडियन नहीं निकलता है फ्रिक्वेंसी का कभी भी मोड या मीन नहीं निक तो शबसे पहले आप यहां पर देखें की जो लिए गया है लोग कैसे कैसे आपको दिखरेंगे देखो दिख रहे है इस से ज्यादा तो महीं है सभ formation levels성 ने हिए हो न यह यह तो आवे यह देख़ोक्सट को ना तो इसकी टैली मार्किंग करारे हैसं ति उसने कितनी बार लिए कि एक बार दो विकेट उसने कितनी बार लिये तीन बार कि पर ह brain कि अई श्रों नीचेमा दो तो कि इसने कितनी बार है दो बार फिर एक तो यह हमने इसकी जो है टेली मार्किंग करके या फिर अपना डिस्क्रीट सिरीज में इसको कॉम किया तो इसी तरीके से आपको दे रखी है तो यहीं से आप समझ सकते हैं सबसे जादा फ्रिक्वेंसी किसकी है सबसे आना फ्रिक्वेंसी शिच्टी है तो सब्सकjskी है तो स्त्थी मोडों हो गया तो इंडिविज्यवेलORण डिस्क्रीट सेरीज में अगर मोड निकालने है तक आपने अ करी को दिक्कत आट सब्सक्रीय भी मोर्क्रीण अब इसी में मीन निकालो के तो वो टू-पॉइंट आएगा चाहे डारेक्ट से निकालो तो मीन और मोड दोनों ही अलग आते हैं और मीडियन भी अलग बात है तो उसको हम डिसक्स करेंगे जब ता हम सीखेंगे कैसे अलग है तो फिलाल अब हम अपने में काम की तरफ चलते ह स्कूल्स में मोड पे बहुत क्वेशन्स पूछे हैं और इवन मोड में भी मिसिंग फ्रिक्वेंसी देकर या केस तड़ी देकर क्वेशन्स बनाएं तो हम उसी अप्रोच से जो है पूरा का पूरा अपना सिस्टम डिसक्स कर रहे हैं अब मैं आपको यहां पर जो है यह सम अब सर मान लीजे कि यह जो वन है यहां पर भी ऐसे थ्री आ रहा होता तो फिर तो यहां पर दो जगे फ्रिक्वेंसी बराबर हो जाती और थ्री हमारी हाइस्ट वाली वेत पसर उसकेस में मोड किसको लेते तो यह आप सीखो के इलवन क्लास में या और ग्राजूशन में जाके अगर आप स्टेटिस्टिक्स पढ़ते हो गलती से तो हाला कि ऐसे में मोस्ट अप्रोपियेटली फिर बीच वाली वैल्यू को कंसीडर कर लिया जाता है तो ख्यार अभी आप उस चीज़ पर ना जाएं आपके इस लेवस में कभी ऐसा मिलेगा नहीं आपको बराबर आगे बढ़ते हैं सर कंटीनियस सीरीज की तरफ जा रहे हैं कंटीनियस सीरीज केस में हम देखते कि अपने को मोड कैसे फाइंड करना है तो आपका एक्जाम्पल नंबर फाइव है मैं उसका डेटा कॉपी कर रहा हूं वहीं से आप समझेगा कि मोड कैसे निकल रहा है एक छोटा सा डेटा दिया है कंटीनियस सीरीज की फॉर्म में कि फामिली साइज और यहां पर आपको दिया है मतलब फामिली में कितने मेंबर्स हैं और ऐसी कितनी फामिली है तो फामिली का साइज दे रखा है कह रहा है ऐसी फामिली जिनका साइज वन से थ्री है अधुली मेंबर्स का एंधूं कि फाइव फाइव एंव कर फाइब और खरना ने कि खासकर मैंच में तो सरी यहां पर नमबर आप डेटा दिया है कितना कितना गिया डिए ऐट ब्रू टू हुआ हुआ है अब अपने को बोला इसका मोड फाइंड गरो है तो मोड का जब प्रोसीजर है वह तोटली अलग है किस से तोटली अलग है आपके कि मीन और मीडियन निकालने के प्रोसीजर से तो सबसे पहले मैं आपको एक फॉर्मुला समझा देता हूं उसके पाद में यह भी एक्स्पेन करूँगा कि यह फॉर्मुला कैसे ड्राइव हो रहा है कैसे आ रहा है बस इसी को भी समझेंगे हैं हमने जाला पढ़ना नहीं है बस यही समझता है और यही सबसे इंपॉर्टेंट है कि मोड किस तरीके से हम डिल करने वाले हैं तो सर्मोड अगर आपको फॉइंड करना है खासकर सिरफ यह जो फॉर्मुला लागा रहा है हम सिरफ कंटीनियूस सीरीज में लगेगा तो इसके लिए कह रहा है कि इसका तो इसका फ्रोट में प्लिस एफ़ ग्रिव दिल फड्रोन ओ अब्लू अपवसं वग्लिस एफ जीरो अपन अपवोण उफ व्काम खविकट खंट हैं और लास्त में आ पर सबस्के लाग्छ और लास्त मैं तो तो अभी मैं explain करता हूं कि है क्या पहले आप इसको समझ लिए कि यह किस तरीके से चल रहा है यह formula सर आपको दिया है मैं पूरा explain करता हूं कैसे यह drive हो रहा है कैसे हम इससे पूरी कहानी यहां पर discuss करने जा रहे है तो यह formula दिया है इसका explanation भी मैं आपको दें तो सबसे पहले आप यहां पर समझ यह कि यह क्या है तो सर यह जो एल है इस एल इस एक्चली लोवर लिमिट ऑफ दी मॉडल ग्लास कि लोवर लिमिट ऑफ दी मॉडल क्लास कि मॉडल क्लास सर वो क्लास है जहां पर मोड लाए करेगा ठीक है अभी समझाता हूं सारी कारें है एच का जो वाल्यू है डाट इस कि साइज आफ क्लास इंटर्वल आप कंटीनियस सिरीज में इसको अपलाय करने और आपको मालूमें कि कंटीनियस सिरीज है क्लास इंटर्वल गीं होती है और सिरीज की खासियती है कि क्लास इंटरवल होगा अगर नहीं है तो हम बनाएंगे जैसे 9 में आपने हिस्टोग्राम ऑफ अनीक्वल क्लास साइज जो था हमारा अनीक्वल क्लास इंटरवल उसको हम बैलेंस करके जो है फिर से री राइट करके बनाते थे तो वैसी कहानी आप सम आधा हूं लोवर लेमिट एच मैंने आपको समझा दिया इसके बाद आप देखे तो यह एफ वंक्या है यह एफ वंचोंहे दिस एफ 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 ओनेशिवे विवेन सी ओ आफ मोर्डल क्लास एफ जीरो जो आप देख रहे हैं इस एफ जीरो इस एक्चली फ्रिक्वेंसी और क्लास प्रिसीडिंग प्रिक्वेंसी मॉडल क्लास से एक क्लास पहले वाली इस एक्वेंसी एफ जीरो है एफ तू क्या है एफ टू इस दी फ्रिक्वेंसी और दी क्लास सक्सीडिंग सक्सीडिंग दी मॉडल क्लास मॉडल क्लास से एक बाद वाली जो क्लास होगी उसकी फ्रिक्वेंसी एफ टू है अब सर यहां पर हम समयदी की कुशिश करते कि यह है क्या तो बिटा देखो तो सिरफ यह पांच चीज़ें आँ देख रहे हैं इन पांचों की पांचों चीज़ों में इस एच को छोड़ कर आपको अभी कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा होगा यह एच तो पल्ले पड़ गया होगा कि हां साब कि लास इंटरवल है और क्लास इंटरवल हमें तू तो यह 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 जो चार चीजह Cornelle boxes मॉडल क्लास के उपर बेज्ड़ मौटल अदे गवा, इससे पहले भी मौडल क्लास हैं तो यह साफ-साफ देख ज़े साई मौडल क्लास आपक ऋभी आ जयादा पर visual क्या होगा और हमें इस फॉर्मुले की जुरत क्यों पढ़ रही है तो सर यहां पर मॉडल क्लास की अगर हम बात करें देखो अभी तक हमने इंडिविट्वल सीरीज वर डिस्क्रीट सीरीज में क्या बोला था जिसकी फ्रिक्वेंसी सबसे ज्यादा होती है वो मोड हो जाता ह तो अगर मैं इस कंटीनियस सीरीज की बात करूँ तो इस कंटीनियस सीरीज में आपको सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी कहां दिख रही है सबसे ज़्यादा frequency आपको यह 8 दिखरी है ठीक है ना सबसे ज़्यादा frequency आपको यह 8 दिखरी है तो हम तो यही बात कर रहें ना कि जहाँ frequency highest होती है उदर हमारा को mode मिलता है है ऐसा ही है ना तो अगर अभी यह discrete series होती मान लो तो हम सीधा देखते कि frequency सबसे ज़्यादा 8 है और यहीं पर हमारा mode होगा लेकिन अभी क्या है कि यहां पर जो हमारा यह data है यह continuous series में है योटी एग्जा है कि आप देखो तो हमें family size की कोई fix value नहीं दिया है अगर हम इस प्रॉपर 325 की frequency 8 है इसको अगर हम समझने की कोशिश करें तो यह कैसे समझेंगे हम लोग हम इसे समझेंगे कि ऐसी families जो जिनमें तीन से पांच members है ऐसी 8 families है यह मतलब हुआ इसका कि families जिस में तीन से पांच members है three to five members are there in a family those kind of families are eight यह मतलब है इसका पॉइंट क्लियर हुआ अब जो mode है वो तो एक particular value होगी ना अब तीन से पांच है family size अरे यार भाई मैं यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं तुम लोगों को कि बैटा यह हमारा एक जाय है ठीक है यह हमारा एक जाय है यह हमारा एफाय है तो हम जो mode निकालते है वो तो एक जाय का निकालते ना अब एक जाय की कोई fix वाली तो पता लगे यह मैं सीता लिख दूँ कि यह mode three to five है तो अब हमें यह समझ में है कि frequency highest eight है और अगर यह discrete होती तो हम कहते कि सर जो eight वाली frequency की value है वो mode हो गया लेकिन यहां पर प्रॉब्लम है कि तो यहां से हमें समझ में आएगा कि mode जो है वो three to five के बीच में क्योंकि हाइस फ्रिक्वेंसी यहीं पर है तो इस point of view से हम लोग क्या बोलेंगे कि सर यह three to five हमारी क्या बन जाती है model class बन जाती है समझ में आया अब समझ में आया जाती है model class बन जाती है model class मतलब जिसकी फ्रिक्वेंसी हाइस थैं जिस क्लास की फ्रिक्वेंसी हाइस थैं वो model class बन जाती है सबसे पहले यही करना है क्योंकि model class पर ही पूरा फॉर्मूला बेज़ थैं class having maximum frequency frequency will be considered as the model class clear हो गया clear हो गया यह सब्सक्राइब कि हमारी model class थ्री टू फाइव है अब इस थ्री टू फाइव में आप एक एक करके सारी वैल्यू को अब जर्ब करना स्टार्ट करें आप देखो तो यहां पर यह क्या कह रहा है यह आपकी model class है थ्री टू फाइव तो इसकी लोवर लिमिट क्या हुई री हुई साइज ऑफ साइज ऑफ क्लास इंटरवल साइज ऑफ क्लास इंटरवल क्या है कि बोलो जल्दी तो इसी तरीके से एफ वन की अगर बात करें फरिकवेंशी कितनी है इसी तरीके से देखो फौदल क्लास से पिछली खिक्रिक्वेंशी तो मॉडल क्लास से पिछली क्लासकी कितनी है 7 देखो F2 मतलब model class के बाद वाली class की frequency model class के बाद वाली class की frequency कितनी है तो 0 ही अबी समझ में आया प्रोसीजर कैसे चल रहा है कब अब यह की समझ में आया तो पक्ता पक्ता समझ में आ गया अब जब सारी वाल्यूस मिल गई तो सर्फ फॉर्मॉले में पूट कर दो तो मोड निकालना है मोड मतलब लोवर लिमिट लोवर लिमिट कितनी है थ्री थ्री में क्या करने वाले हैं एफ वन माइनस एफ जीरो एफ वन का वाल्यू कितना है एफ जीरो का वाल्यू कितना है सेवन इसको सर्म डिवाइड करने वाले हैं किससे डिवाइड करने वाले हैं टू एफ वन माइनस एफ जीरो माइनस एफ टू तो टू एफ एफ वन का वाल सारी आप पहले ही मिकाल चुके ऊपर और इसमें कर देंगे कितने से किसमें करें कितने से Bab crucified सोमेजमें में आया अ है विसको given Ad निगल जाएगा तो सब्सक्राइब सक कर दो कि यह सबसे दो तरीका समझ लीजिए और कानी खतम तो क्या आगे हैं आपे थ्री प्लस वन अपॉन नीचे साल करो सोला माइनस नौ साथ इंटु टू ठीक है ठीक है भाई अब इसको साल कर लो तो यह होगे हमारा थ्री प्लस वाई सेवन और थ्री प्लस वाई सेवन की वाल्यू के लिए साल करोके तो कितना आजाएगा प्री प्लस वोलो अरे भी मुझे लिखना पड़ेगा फाइप सिक्स ना तू एट फाइप सिक्स ठीक है ऐसे सॉल कर ले ना अब आपको इतना ज्यादा करने की जुरूद नहीं है आपको सीधा सीधा समझ माला ची कि हम बस दो डिजिट तक निकाल के छोड़ देंगे ठीक है अप्रॉक्स में आएगा अब कुछ बच्चे मुझसे पूछते हैं सर यह आपने आंसर को निकाल दिया आपका अंसर आ गया यह 3.2856 आपकी भूप में तो खाली तक निकाला है मैंने चार तक निकाल दिया यह सर यह जो वैल्यू आपने निकाली यह मोड की यह वैल्यू तो सर पॉइंट में आ रही है तो निकाल रही है और जो मोड हम जिसका निकाल रहे हैं वह मोड को सर फैमिली साईस का था जो निकाल रहे थे ना तो कभी किसी फैमिली का साइस पॉइंट में हो सकता है क्या वेस्टन समझो कभी किसी फैमली का साइज पॉइंट में हो सकता है क्या हम ऐसे बोलूगा 3.2 फैमली है 3.2 मेंबर्स की फैमली है 3.2856 मेंबर की फैमली है अब नंबर अफ मेंबर्स तो इंटीगरल होंगे ना तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि मोड मीडियन और मीन का वाल्यू समझ में आया अरे आया समझ में तो यह स्क्रीन शॉट देलो इसका फिर मैं आपको एक क्वेशन जो है और यहां पर दिखाता हूं को मिसिंग रिक्वेंसी पर बेस्ट होगा यहां का क्लियर हो गया सबको पासर प्रीशॉट लेकिन रिजॉइन कर लो दस मिनट के लिए रिज्वाइन कर लो दस मिनट के लिए ठीक है झाल है झाल झाल